अब इशेक कुमार से आज पूछने पर जून का क्या कहना है जो नया क्लॉस निकला है No Affairs on the 6th क्लॉस क्योंकि वो भी टेलीवीजन से रह चुके हैं और साथे साथ टेलेवीजन में काम भी कर चुके हैं उनके इस क्लॉस पर क्या थिंकिंग है उस पर अब शेक कहते हैं कि मुझे अपनी केरियर के रास्ते में अब कोई भी बाद है नहीं चाहिए और साथे साथ मुस्कुरा कर वो इस बात को कन्फर्म करते भी नजर आए कि इशा मालविया के साथ उनका रिलेशर्शिप सेट पर अच्छा नहीं था और इस बात से वो पूरी तरह एग्री करते हैं कि सेट पर अफैर्स नहीं होने चाहिए वेल इशा मालविया और अब शेक कुमार की कहानी हम विग बॉस 17 में सुन चुके हैं लेकिन अब शेक को लगता है कि किसी के कैरियर पर कोई बाद है नहीं आएगी जैसा कि उनके साथ हुआ था ओडारिया के सेट पर मेल अब शेक कुमार ने दो दे दिया है अपना चबाब की सेट पर नहीं करना शाहिए कोई भी अफैर्स या फिल लव आपके क्या रहा है इस पर क्या आप भी करते हैं इस बाद से अगरी हमें कॉमेंट करें और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल